Hello friends, welcome back our channel Dev online help. दोस्तों MP BEd, BPEd, MPEd, BEd और बीए बीएड, इसके अलावा बीएससी बीएड की मेरिट लिस्ट जारी हो चुकी है। तो अब आप इन कोर्सेज का सीट अलॉटमेंट लेटर कैसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर सीट आवंटन पत्र कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल dev online help को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ऑल प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारी सभी आने वाली लेटेस्ट वीडियोज के जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको अपने किसी ब्राउजर में गूगल ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है ई प्रवेश। तो इतना आपको टाइप करके सर्च कर लेना है ई प्रवेश। सर्च करने के बाद आपके सामने एक फर्स्ट वाली लिंक आ जाएगी e Pravesh dot M P online dot G O V dot in. तो आपको इस फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड आपको लास्ट में आ जाना है। तो लास्ट में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा इंपॉर्टेंट लिंक्स। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा देखने को एनसीटी एडमिशन पोर्टल। तो आपको एनसीटी एडमिशन पोर्टल के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से न्यू इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपको इस फर्स्ट जो है लिंक पर क्लिक करना है एनसीटी कोर्स काउंसलिंग। तो अब आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से न्यू इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपको जो प्रवेश प्रक्रिया की पूरी डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। तो सबसे पहले आपको पंजीयन कराना होता है, फिर इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट का सत्यापन कराना होता है, इसके बाद आपका महाविद्यालय चयन होता है, सीट आवंटन जारी होता है, मेरिट लिस्ट जारी होती है। तो ये सभी डिटेल आपको यहाँ पर दी है। इसके बाद शुल्क भुगतान करने के बाद आपका जो है एडमिशन कंफर्म होता है। तो अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए लिंक यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जिस भी कोर्सेज के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है तो आपको सीट आवंटन या फिर आपको मेरिट लिस्ट चेक करनी है, जैसे कि बीए बीएड की, तो आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करेंगे। अगर आपको बीएड कोर्स की डाउनलोड करना है सीट आवंटन पत्र या मेरिट लिस्ट चेक करनी है, तब आपको यहाँ पर क्लिक here के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके अलावा आपको नीचे बीएलएड और इसके अलावा नीचे बीएससी बीएड और नीचे स्क्रॉल करने पर बीपीएड, इसी प्रकार से आपको अलग-अलग यहाँ पर सभी के लिए लिंक देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि हम बीएड का अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने वाले हैं तो इस पर क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से न्यू इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन मिलेगा आवश्यक सूचना। सेकंड नंबर पर आपको ऑप्शन मिलता है प्रवेश प्रक्रिया, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है सेकंड ऑप्शन पर प्रवेश प्रक्रिया पर। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं मेरिट लिस्ट यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन मिल जाएगा। तो मेरिट लिस्ट आप अपनी देख सकते हैं 9 अगस्त से लेकर 19 अगस्त 2021 तक चेक कर सकते हैं। तो पिछली वीडियो में हमने आपको चेक करना दिखाया था मेरिट लिस्ट में अपना नाम या फिर एप्लीकेशन नंबर से। अब इसकी बात करते हैं यहाँ पर सीट अलॉटमेंट लेटर आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपको मिलता है seat allotment letter first round 14 अगस्त, आप देख सकते हैं 14 अगस्त से लेकर 18 अगस्त तक आप अपना सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। तो सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन शो कर रहा है, तो आपको इस क्लिक here वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है लास्ट में। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से न्यू इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टूडेंट का जो एप्लीकेशन नंबर है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा डेट ऑफ बर्थ का, तो यहाँ पर आपको जो भी स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। और इसके बाद आपने जो चॉइस फिलिंग की आपने ट्रांजैक्शन आईडी आपको लास्ट में यहाँ पर एंटर करना है। तो जो भी आपने चॉइस फिलिंग का पेमेंट किया था उसकी ट्रांजैक्शन आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे और एक स्क्रीन पर जो कैप्चा कोड शो कर रहा है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और व्यू डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो आपको जो भी कॉलेज आवंटित हुआ है वो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपकी पूरी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी और आपको फीस पेमेंट कर सकते हैं आप किस प्रकार से फीस पेमेंट करना है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट कर देंगे। तो ये पूरा प्रकार था, ये पूरा प्रोसेस था अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने का। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में एक और न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। जय हिंद।